कर रहे हैं तो HDFCBANK का ही एक एनालिसिस करते हैं, क्योंकि अभी जो मैंने इस चार्ट पे जो देखा है मुझे लगता है कि आजकल में इसमें एक अच्छा मूव आएगा एक लेवल के बाद, ठीक है। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ देखते हैं। और एक मैं आपको स्टॉक एनालिसिस करके बताता हूँ, मार्केट गिर रहा है बट स्विंग्स के एंड positional trading के लिए वो स्टॉक बहुत अच्छा है, उसका भी एनालिसिस करके बताता हूँ, ठीक है। HDFCBANK को आप देखो, अभी पता लगेगा मैंने ऐसा क्यों बोला, इतना इंपॉर्टेंट क्यों है। आप वीकली, वीकली चार्ट के अंदर देखिए, ठीक है। तो वीकली चार्ट के अंदर प्राइस ने कहने का मतलब इतना कंसोलिडेट किया कि कोई बंदा अगर इसमें ट्रेड करता तो उसका दिमाग वैसे ही खराब हो जाता, इतनी कैंडल एक जगह देख करके दिख रहा है। क्यों? क्योंकि आप देखिए 14 नवंबर से लेकर के लास्ट मतलब 13 मार्च, अभी आज 20 मार्च है, ठीक है, ऑलमोस्ट कितने महीने हो गए, 5 महीने से ये कहीं गया नहीं है। क्या नहीं है, 5 महीने से कहीं गया नहीं है HDFCBANK, ठीक है। एंड, uh, जिस तरीके से इसमें कंटिन्यूअसली देखिए as per candle and chart trading technique, आप देखिए इसमें कंटिन्यूअसली इसमें फॉलो अप ही चल रहा है, तो नीचे की साइड काफी क्या है, डाउन साइड है।
जी सर।
कितनी, कितनी, अगर यहाँ पे आप देखेंगे, मैं आपको day trading के लिए बता रहा हूँ, ये मैं आपका और एनालिसिस कर रहा हूँ, अभी मैं day trading के ऊपर आऊँ ये क्योंकि मैं day trading के लिए मैं क्यों बोल रहा हूँ इसमें, जबकि ये तो साइडवेज थी इतने टाइम से, हाँ अब मूव करेगी, इतने टाइम से थी लेकिन अब नहीं है। इसका ये कहाँ गया, ये वाला, ठीक है, इसको रीसेट कर देते हैं, ठीक है। कहने का मतलब यहाँ तक कि डाउन साइड इसमें है, ठीक है, बट स्क्रिप्ट भी 90 डिग्री से नहीं कर रही, बट ठीक है, इस स्क्रिप्ट का 5 महीने का क्या हुआ है, क्या हुआ 5 महीने का,
ब्रेकडाउन।
यस, 5 महीने का ब्रेकडाउन हुआ है 1590 के नीचे, 5 महीने के कंसोलिडेशन का 1527 से लेकर के 1490 तक ये जाने के लिए तैयार है, ठीक है। ये चीज मैं आपको वीकली एनालिसिस के अकॉर्डिंग बोल रहा हूँ। देन डेली के एनालिसिस के अकॉर्डिंग देखेंगे तो वही चीज चल रही है। कहने, कहने का मतलब प्राइस का ब्रेकडाउन के बाद pull back, run and pull back, यही चल रहा है। कहने का मतलब ये, ये जो इंपॉर्टेंट लेवल है, ये वाला, ये क्लोजिंग वाला, ये इंपॉर्टेंट, ठीक है। यहाँ से price action होने के बाद HDFCBANK फिर गिर जाएगा, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट लेवल है। कहने का प्राइस का कंटिन्यूअसली एक फॉलो अप ही चल रहा है। नीचे की साइड सपोर्ट है, बिल्कुल है, बट वो काफी बड़ी रेंज है, तो नीचे की साइड निकल जाएगा। मैं आपको कुछ day trading से रिलेटेड आप इसमें बताना चाहता हूँ। 4 आवर में आप देखिए इसमें को ठीक है, वही फॉलोअप चल रहा है इसमें, प्राइस ऊपर गया नीचे आ रहा है, कैंडल के अंदर कैंडल है, आज तो इंट्राडे में कोई ट्रेड नहीं है, अभी एक डायरेक्शनल ट्रेड नहीं है, कैंडल के अंदर कैंडल है, तो आपको दोनों साइड के मूव आएंगे, कोई पैसा नहीं देगा कैंडल के अंदर जब कैंडल रहती है। तो कहने का मतलब अगेन अगर आप फोर आवर के अकॉर्डिंग देखो तो आप इसको देखोगे तो तेरह मार्च के बाद अब बीस मार्च हो गए, ठीक है, एक वीक हो गया, अगेन ये कहीं भी नहीं है, कहीं नहीं है ना, क्योंकि वीकली कैंडल को अगर आप देखोगे तो ये कहीं भी नहीं है, कैंडल के अंदर कैंडल है। समझ में आया मैं क्या कहना सर, कहीं भी नहीं है। डेली के अकॉर्डिंग भी देखिए कहीं भी नहीं है, कैंडल के अंदर कैंडल है, ठीक है। अब मैं ये आपको सबको आवाज आ रही है ना मेरी?
जी सर।
जी सर।
जी सर।
अब मैं आपको ऐसा, ऐसा, अब मैं आपको ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, अब देखिए आप, जो आपका जो ब्रेकडाउन हुआ है वो ब्रेकडाउन यहाँ पे मुझे बहुत अच्छे से दिख रहा है।
जी सर। आ रही है सर।
क्या दिख रहा है कि HDFCBANK में अगर देखेंगे पंद्रह मिनट में प्राइस का क्या है, एक लेवल से प्राइस ब्रेकडाउन हुआ, ठीक है। ब्रेकडाउन होने के बाद प्राइस ने एक हाईएस्ट क्लोजिंग दी। कब दी वो हाईएस्ट क्लोजिंग? वो चौदह मार्च को दस बजे के आसपास, दस बजे कैंडल के ऊपर, एंड उसने प्राइस ने एक लोएस्ट क्लोजिंग दी, प्राइस ने एक लोएस्ट क्लोजिंग दी, और तो प्राइस है एक रेंज के अंदर, नीचे की साइड प्राइस उठ रहा है, ये देखिए प्राइस इस तरीके से जा रहा है ऊपर, इस तरीके से ना, और अगर आप इसको इसको कनेक्ट कर दोगे प्राइस इस तरीके से है,
जी सर।
जी सर।
ठीक है। तो कहने का मतलब प्राइस जो है स्क्वीज हो रहा है, इसलिए मैंने HDFCBANK मुझे जब आप डिस्कस कर रहे थे तो मैंने देखा तो मैंने बोला ये अच्छा लग रहा है, ठीक है। तो प्राइस क्या हो रहा है, स्क्वीज, और प्राइस बीचों बीच है बिल्कुल। अब क्या ऊपर की साइड ये कैप है और नीचे की साइड ये असेंडिंग में जा रहा है, ऐसे जा रहा है ना। अब आने वाला टाइम का इसका जो प्राइस बिहेवियर है, इस बिहेवियर के अकॉर्डिंग तो यही प्रेडिक्शन होना चाहिए, यही है ना, तो ये, ये, ये राइजिंग वेज भी नहीं है, ठीक है, बट प्राइस स्क्वीज हो रहा है।
जी sir.
कहने का मतलब दिखने को ऐसे लग रहा है कि ASCENDING TRIANGLE पैटर्न है, असेंडिंग क्योंकि ऊपर की साइड रेजिस्टेंस है ना, it is ASCENDING TRIANGLE pattern. ASCENDING TRIANGLE pattern का नॉर्मली क्या होता है, ब्रेक, breakout होता है। ASCENDING TRIANGLE पैटर्न का नॉर्मली breakout होता है, बट मार्केट स्ट्रक्चर जो होता है वो सही होता है। मार्केट स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग मार्केट स्ट्रक्चर जो फॉलो करोगे, ठीक है, तो हमारे चार्ट पैटर्न क्या हो जाते हैं, फेल हो जाते हैं। मार्केट स्ट्रक्चर इंपॉर्टेंट है ना। प्राइस अगर गिर रहा है, मान लीजिए ओवरऑल मार्केट जो है वो नेगेटिव है एंड प्राइस गिरना चाहता है और गिरेगा, ठीक है, तो कोई भी चार्ट पैटर्न जो भी बनेगा वो फेल हो जाएगा। कहने का मतलब विदाउट मार्केट स्ट्रक्चर अंडरस्टैंड किए चार्ट पैटर्न की एक्यूरेसी कितनी है, फिफ्टी फिफ्टी,
Fifty fifty.
Fifty percent.
जीरो नहीं है यार, फिफ्टी फिफ्टी, आधी बार तो काम कोई भी चीज काम कर जाएगी, ठीक है, फिफ्टी फिफ्टी है, जीरो नहीं होती। चार्ट पैटर्न के अकॉर्डिंग तो ASCENDING TRIANGLE पैटर्न के अकॉर्डिंग तो ये breakout करना चाहिए, बट मार्केट स्ट्रक्चर कुछ और कह रहा है, ठीक है। तो ठीक है, आप दोनों चीजों को साथ में कंबाइंड लेकर करके लेके चलो। प्राइस क्या हो रहा है, स्क्वीज हो रहा है। हर किसी को HDFCBANK के ऊपर अगले एक दो दिन में क्या रखना चाहिए, नजर रखनी चाहिए, ट्रेड नहीं करना चाहिए, नजर रखनी चाहिए वॉच लिस्ट में, क्योंकि उसके बाद आपको एक अभी स्क्वीज मोमेंटम में है और आपका प्राइस एक कंसोलिडेशन कर रहा है, एक रेंज के अंदर है। इस रेंज का जिस साइड भी पंद्रह मिनट की कैंडल की क्लोजिंग आएगी ऊपर या नीचे, ध्यान से समझ लीजिए, जिस साइड भी पंद्रह मिनट के ऊपर या नीचे क्लोजिंग आ जाएगी वही कैंडल को अगर प्राइस रिस्पेक्ट करेगा, करेगा मतलब प्राइस उसी कैंडल को लोअर टाइम फ्रेम तीन मिनट पांच मिनट में डिफेंड करेगा, वापस breakout होगा, आप उसी साइड में ट्रेड ले लीजिए, आपको कम से कम एचडीएफसी बैंक में कम से कम भी बोलता हूँ चार से पांच परसेंट मिल जाएगा। इंट्राडे में हो सकता है दो तीन परसेंट मिले, ठीक है, वो देखना पड़ेगा कब मिलेगा, कल मिलेगा परसों मिलेगा, बट ओवरऑल व्यू के हिसाब से आपको चार पांच परसेंट का एचडीएफसी बैंक में अच्छा है। कहने का मतलब एचडीएफसी बैंक अभी स्क्यूज हो रहा है तो निफ्टी भी, निफ्टी बैंक निफ्टी भी थोड़ा आपका साइडवेज जैसा मोमेंटम है, साइडवेज की एक वे ऊपर आएगी एक नीचे आएगी, ये तो हो रहा है ना कि ऊपर नीचे ऊपर नीचे, लेकिन प्राइस कहीं जा नहीं रहा है, यही हो रहा है एचडीएफसी बैंक में। अभी डिसाइडेड नहीं है क्योंकि हायर टाइम फ्रेम की इनसाइड कैंडल है, तो हायर टाइम फ्रेम की जब इनसाइड कैंडल है तो लोअर टाइम फ्रेम में प्राइस स्क्वीज हो रहा है, कहीं नहीं जा रहा है। तो जब तक एचडीएफसी बैंक इसके breakout नहीं करेगा, कहने का मतलब पंद्रह सौ अस्सी के ऊपर है, नीचे की साइड आपका पंद्रह सौ पैंतीस के ऊपर नीचे, ठीक है, ब्रेकडाउन नहीं करे, हो सकता है इधर भी करे, ठीक है, यहाँ भी देख लेंगे एक बार पंद्रह सौ पचास के आसपास जो कैंडल ब्रेकडाउन करेगी फिफ्टीन मिनट्स, वो candle dot to dot respect करनी चाहिए लोअर टाइम फ्रेम से तीन मिनट पांच मिनट में, देन आप उसी डायरेक्शन में ट्रेड लीजिए, आपको इंट्राडे में भी दो तीन परसेंट गेन हो जाएंगे। एंड अगर उस दिन मूवमेंट अच्छा है, मार्केट देखना पड़ेगा कितना negative positive, gap up gap down नहीं होना चाहिए बस, बड़ी ये नॉर्मली कम गैप अप गैप डाउन होता है, इंट्राडे में मूवमेंट करता है तो इंट्राडे में ही मूवमेंट करेगा, उसकी टेंशन मतलब, तो उसको ट्रेड कर लेना। तो समझ में आया एचडीएफसी बैंक मैंने क्यों बोला?
Yes sir.
जी सर।
जी सर।
जी सर।